गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी को नमस्कार। आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं daily requirement of energy, protein, fat, vitamin and minerals. उसके अंदर बेसिक बातें करेंगे कि डेली रिक्वायरमेंट कितनी कितनी होती है। इसके अंदर एक से दो क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछ पूछा जाता है, तो उसको आपको ध्यान में रखना है। तो आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि requirement of energy, protein, fat, vitamin and minerals, एक एक के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हेडिंग डालिएगा रिक्वायरमेंट ऑफ एनर्जी। व्यक्ति को दैनिक कार्यों के संपादन हेतु ऊर्जा की आवश्यकता होती है। आप जानते हैं कि एनर्जी या ऊर्जा जिसके अंतर्गत जो भी कार्य करते हैं उसमें एनर्जी है उसकी ज़रूरत पड़ती है। ऊर्जा के रूप में उनके द्वारा ग्रहण किए गए भोज्य पदार्थ से प्राप्त होती है। carbohydrate, वसा और प्रोटीन व्यक्ति के लिए ऊर्जा के मुख्य स्रोत माने जाते हैं। जो ऊर्जा है वो कहाँ से आती है? carbohydrate, fat और प्रोटीन से ये मुख्य स्रोत माने जाते हैं। ऊर्जा का मापन किलो कैलोरी में किया जाता है। ऊर्जा को मेजरमेंट कर, कैसे करते हैं? किलो कैलोरी में मेजरमेंट किया जाता है। विभिन्न पोषक पदार्थों की एक ग्राम मात्रा के ऑक्सीकरण से प्राप्त होने वाली ऊर्जा की मात्रा निम्न प्रकार की है। वैसे मैंने आपको प्रीवियस क्लास के अंदर भी बताया था कि ऊर्जा है जिसमें carbohydrate, fat और प्रोटीन, इनके अंदर एक ग्राम जो एक ग्राम carbohydrate, प्रोटीन और फैट, इनके द्वारा कितनी कितनी किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है उसके बारे में मैंने पहले भी बड़ा बताया हुआ है। ठीक है, तो वन ग्राम, एक ग्राम carbohydrate, प्रोटीन और फैट यूज करते हैं तो कितनी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। और ऊर्जा को यदि जूल के अंदर बात करें, ऊर्जा को जूल के अंदर बात करें तो उसके अंदर कितनी होती है। तो ये दोनों ही आपको ये जो टेबल बनाया हुआ है ये इतना इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है कि इसमें से भी एक क्वेश्चन एग्जाम के अंदर देखने को मिलता है। देखो सबसे पहले बात करते हैं carbohydrate का, जिसमें एक ग्राम carbohydrate है, एक ग्राम carbohydrate है जिसमें कितना किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है, प्राप्त होती है चार किलो कैलोरी। और प्राप्त ऊर्जा किलो जूल में बात करें तो सत्रह किलो जूल रहेगा। नेक्स्ट, एक ग्राम फैट है जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम, जिसको बोलते हैं मैक्सिमम, मैक्सिमम जो ऊर्जा प्राप्त होती है फैट से सबसे ज़्यादा मात्रा जो एक ग्राम फैट है उसके अंदर कितनी किलो कैलोरी ऊर्जा होती है, नाइन किलो कैलोरी, ठीक है। जूल के बारे में बात करते हैं तो अड़तीस किलो जूल। उसके बाद में प्रोटीन, प्रोटीन के अंदर से एक ग्राम प्रोटीन है उसमें फोर किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। और जूल के अंदर बात करें तो सत्रह सत्रह किलो जूल रहेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको इसके अंदर, इसमें आपको प्राप्त ऊर्जा कैलोरी में, प्राप्त ऊर्जा किलो जूल में, दोनों ही याद रखना है, ठीक है। इसमें ये रहेगा कि मैक्सिमम रहेगा वो फैट के अंदर रहेगी और carbohydrate और प्रोटीन के अंदर चार चार किलो कैलोरी रहेगी एक ग्राम के अंदर। एक सामान्य वयस्क की ऊर्जा की दैनिक आवश्यकता की लग का लगभग 50 से 70 प्रतिशत भाग carbohydrate युक्त खाद्य पदार्थ से प्राप्त होना चाहिए। ये तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि carbohydrate से प्राप्त होने वाली जो एनर्जी होती है, जो डेली रिक्वायरमेंट के अनुसार वो 50 से 70 प्रतिशत भाग किससे पूर्ति होती है? carbohydrate से। बच्चों में ये प्रतिशत चालीस से पचास प्रतिशत, एक से छः साल के बच्चों में चालीस से साठ प्रतिशत होनी चाहिए। तो ये कुछ मापदंड है, उसको भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं, एक सामान्य एडल्ट की ऊर्जा की दैनिक आवश्यकताओं का लगभग 10 से 25 प्रतिशत भाग फैट युक्त खाद्य पदार्थ से होना चाहिए। तो फैट से जो डेली रिक्वायरमेंट ऑफ ऊर्जा है वो 10 से 25 प्रतिशत का होना ज़रूरी है। शिशुओं में और बच्चों में ये 15 से 30 प्रतिशत तक होनी चाहिए। एक सामान्य एडल्ट की ऊर्जा का दैनिक आवश्यकता का लगभग सात से पंद्रह प्रतिशत भाग प्रोटीन खाद्य पदार्थ से प्राप्त होनी चाहिए। तो इस प्रकार से मोटा मोटी बात करें तो पर डे के हिसाब से यदि ऊर्जा की बात करें तो ऊर्जा के अंदर carbohydrate से 50 से 70 प्रतिशत, दूसरा है प्रोटीन के द्वारा 15 से सॉरी प्रोटीन के द्वारा जो डेली रिक्वायरमेंट होती है वो सात से सात से पंद्रह प्रतिशत और फैट से पंद्रह से तीस परसेंट। ये इतनी प्रकार की जो ऊर्जा है डेली अलग अलग जो कंपोनेंट्स है, फूड कंपोनेंट्स है, उसे प्राप्त होनी चाहिए। तो ये इतनी बातें आपको क्या रखना है, ये मोटा मोटी बातें आपको, इतनी बातें आपको याद रखनी है कि किस फूड कंपोनेंट से कितनी कितनी एनर्जी पर डे मिलनी चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं, ऊर्जा की दैनिक आवश्यकताओं को अलग अलग कारक प्रभावित करते हैं। एज बढ़ने के साथ साथ आवश्यक कुल ऊर्जा की मात्रा बढ़ती है, लेकिन शरीर के वजन के अनुसार प्रति किलोग्राम ऊर्जा की मात्रा घटती है। सेक्स, लिंग भी ऊर्जा की मात्रा ऊर्जा की दैनिक आवश्यकताओं को प्रभावित करती है। महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों में ऊर्जा की दैनिक आवश्यकता अधिक होती है। प्रेगनेंसी, ब्रेस्ट फीडिंग, संक्रमण, सिकनेस आदि के दौरान भी ऊर्जा की दैनिक आवश्यकता बढ़ जाती है। कार्य की प्रकृति भी ऊर्जा की दैनिक आवश्यकताओं को प्रभावित करती है। भारी कार्य करने वाले लोगों की को मध्य और मध्यम और साधारण साधारण काम करने वाले लोगों की अपेक्षा अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो मैंने आपको बता दिया था कि जो फूड है उस फूड की एनर्जी है वो भी प्रभावित होती है यहाँ पे काम के आधार पे, कार्य की प्रकृति के आधार पे, प्रेगनेंसी, लैक्टेशन, बीमारी, इन्फेक्शन, उसके अकॉर्डिंग, एज ग्रुप के अकॉर्डिंग, सेक्स, लिंग, मेल फीमेल के अकॉर्डिंग भी ऊर्जा की मात्रा घटती बढ़ती है। नेक्स्ट बात करते हैं, ये तो था ऊर्जा के बारे में। तो ऊर्जा के बारे में आपको क्वेश्चन क्या याद रखना है, एक इसके अंदर दो क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है वो आपको याद रखना है। क्या क्या देखिएगा, सबसे पहले एक ग्राम फैट, carbohydrate और प्रोटीन, एक ग्राम फैट, carbohydrate और प्रोटीन जिसके अंतर्गत कितनी कितनी एनर्जी मिलती है उसको ध्यान रखना है। दूसरा है फैट, carbohydrate और प्रोटीन जो डेली रूटीन के अंदर कितने कितने परसेंटेज तक ऊर्जा की लेना जरूरी होता है। जैसे carbohydrate से पंद्रह से सॉरी carbohydrate से पचास से सत्तर परसेंट, प्रोटीन से सात से पंद्रह परसेंट और जो फैट है वो पंद्रह से तीस परसेंट। अब बात करते हैं प्रोटीन के बारे में। अब carbohydrate के बारे में आपने पूरा अच्छी तरीके से पढ़ लिए, अब बात करते हैं प्रोटीन के बारे में। देखिएगा, प्रोटीन ऊर्जा की ऊर्जा की तरह प्रोटीन भी दैनिक आवश्यकताओं भी अलग-अलग उम्र वाले व्यक्तियों के लिए भिन्न-भिन्न होती है। वयस वयस्कावस्था में प्रोटीन की दैनिक आवश्यकता डेली रिक्वायरमेंट एक ग्राम प्रति किलो वजन के अनुसार होती है। बस ये आपको फॉर्मूला प्रोटीन वाले के अंदर आपको ये ध्यान रखना है। शिशु, बच्चे, प्रेगनेंसी और स्तनपान के दौरान इनकी अतिरिक्त दैनिक आवश्यकता होती है। विभिन्न उम्र वाले व्यक्तियों के प्रोटीन की आवश्यकता निम्न सारणी के अंदर दिया गया है। तो प्रोटीन के मात्रा के बारे में बात करते हैं तो वन ग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से ये फॉर्मूला है जो यूज़ करना है। साथ ही साथ में यहाँ पे एक टेबल बनाया गया है जो प्रोटीन की दैनिक आवश्यकता एज ग्रुप के अकॉर्डिंग, जिसमें एक एडल्ट जिसका वजन है 65 किलोग्राम है, तो यहाँ पे डेली प्रोटीन की आवश्यकता 50 फोर ग्राम और एक महिला है जिसके अंदर वज़न है फिफ्टी फाइव के जी तो फोर्टी सिक्स ग्राम के हिसाब से दिया जाता है। तो इस प्रकार से आप इनको एक formula one K G body weight के हिसाब से one gram one gram पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से भी दिया जा सकता है। तो जितना वज़न होगा उतना प्रोटीन की डेली रिक्वायरमेंट होती है। इस पर के बारे में इस प्रकार से यहाँ पे अलग अलग एज ग्रुप के अंदर भी भी यहाँ दर्शाया गया है, उसको भी आप एक बार देख सकते हैं। दूसरी बात यहाँ पे एक नोट डाल के लिखा हुआ है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। गर्भावस्था के दौरान 10 ग्राम और लैक्टेशन के दौरान 15 ग्राम प्रतिदिन प्रोटीन की आवश्यकता अतिरिक्त होती है। देखो, हमेशा ध्यान रखिएगा कि प्रोटीन के बारे में बात करते हैं। प्रोटीन जितना केजी वज़न है, जैसे आप जानते हैं कि एक एवरेज वज़न के बारे में बात करते हैं तो सिक्सटी के जी तो सिक्सटी के जी तो इसका मतलब है कि प्रोटीन डेली रिक्वायरमेंट कितना होगा? सिक्सटी ग्राम। ये तो आपको समझ में आ गया। अब इसमें यदि महिला प्रेग्नेंट है तो 10 ग्राम और जोड़ देंगे। यदि महिला ब्रेस्ट फीडिंग करवा रही है, लैक्टेशन वाली कंडीशन है, तो उसमें कितना जोड़ देंगे? पंद्रह। तो इस प्रकार से यदि इसको लैक्टेशन और प्रेगनेंसी के अंदर, इसके अंदर टोटल में से कितना 10 और 15 को क्या कर देंगे? ऐड कर देंगे। ये आपको ध्यान में रखना है। तो अब प्रोटीन की डेली रिक्वायरमेंट कितनी होती है उसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट बात करते हैं फैट के बारे में। हेडिंग डालिएगा फैट। वसायुक्त खाद्य पदार्थ शरीर को ऊर्जा प्रदान करने का कार्य करते हैं। एक ग्राम वसा के ऑक्सीकरण से नाइन किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। एक एडल्ट की दैनिक आवश्यकताओं का लगभग पंद्रह, दस से पच्चीस प्रतिशत जो मैंने आपको पहले लिखाया था, पंद्रह से तीस परसेंट, ठीक है, भाग वसा युक्त खाद्य पदार्थ से प्राप्त होना चाहिए। विभिन्न उम्र वाले व्यक्तियों के अंदर वसा की दैनिक आवश्यकताओं का सारणी निम्न प्रकार से दर्शाई गई है। अब इस प्रकार से बात करते हैं जिसके अंदर अलग-अलग एज ग्रुप के अकॉर्डिंग अलग-अलग प्रकार की कंडीशन दर्शाई गई है, जिसमें फैट के बारे में बात करते हैं कि एडल्ट मेल के अंदर जो अलग-अलग प्रकार का जो काम करता है, जैसे सेडेंट्री वर्क है, मॉडरेट वर्क है, ये हेवी वर्क है। हेवी वर्क जिसमें लेबर लोग काम करते हैं, सेडेंट्री जो रूटीन का घूमते फिरते हैं, और मॉडरेट मतलब थोड़ा और उससे ज़्यादा कार्य करते हैं। तो दैनिक रिक्वायरमेंट एडल्ट मेल के अंदर ये अलग-अलग काम के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो दैनिक आवश्यकता है उसको दर्शाया गया है, 25 ग्राम, 30 ग्राम और 40 ग्राम। उसके बाद में एडल्ट फीमेल के अंदर भी सेडेंट्री वर्क, मॉडरेट वर्क और हेवी वर्क के अंदर 20, 25 और 30 ग्राम दिया गया है। इस प्रकार से आगे आगे इस टेबल के अंदर एज ग्रुप के अंदर भी सभी प्रकार की रिक्वायरमेंट को बताया गया है। तो आपको ये एडल्ट मेल और एडल्ट फीमेल के अंदर अकॉर्डिंग टू वर्क उसके अकॉर्डिंग आपको जो ये फैट रिक्वायरमेंट होती है डेली की, उसको आपको याद में रखना है। नेक्स्ट, विटामिन्स के बारे में बात करते हैं। शरीर को ऊर्जा प्रदान नहीं करते हैं, लेकिन शरीर की विभिन्न रोगों से प्रोटेक्टिव फूड, विभिन्न रोगों से रक्षा करते हैं। इसे प्रोटेक्टिव फूड के नाम से जाना जाता है। विभिन्न उम्र वाले व्यक्तियों की विभिन्न विटामिन की दैनिक आवश्यकता डेली रिक्वायरमेंट को निम्न जो टेबल है उसके अंदर दिया गया है। अब देखिएगा, जो विटामिन्स होते हैं, विटामिन्स ऊर्जा प्रदान नहीं करते हैं, परंतु ये प्रोटेक्टिव फूड होते हैं और ये बॉडी की इम्यूनिटी पावर को बढ़ाते हैं और इन्फेक्शन है, संक्रमण है, उनकी रोकथाम करते हैं। तो यहाँ पे अलग-अलग एज ग्रुप के according vitamin A, vitamin D, vitamin C, vitamin B one, B two, B three, B six, B nine, B twelve यहाँ पे दिया गया है। तो उसको आपको एडल्ट पुरुष और एडल्ट महिला के अंदर ये तो आपको थोड़ा सा याद करना होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, अलग-अलग प्रकार के यहाँ पे दिया गया है। गर्भावस्था और लैक्टेशन के अंदर भी आप थोड़ा सा देख लेना, ये भी इम्पोर्टेंट रहता है। नेक्स्ट बात करते हैं खनिज लवण के बारे में। खनिज लवण के बारे में आप जानते हैं, विटामिन की तरह खनिज लवण भी ऊर्जा प्राप्त करने कर नहीं करते हैं, अपितु ये शरीर की डिजीज से सुरक्षा करते हैं। इसे प्रोटेक्टिव खाद्य पदार्थ भी कहते हैं। निम्न सारणी में विभिन्न उम्र वाले व्यक्तियों की कैल्शियम और आयरन की आवश्यकता को डेली रिकमेंड को बताया गया है। ठीक है, तो एडल्ट पुरुष के अंदर और महिला के अंदर गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान कितनी कितनी फैट, carbohydrate और सॉरी कैल्शियम और आयरन की मात्रा की जरूरत होती है, उसके अंदर आपको यहाँ पे बताया गया है। देखिएगा, एक एडल्ट पुरुष है, इसके अंदर कैल्शियम 1000 मिलीग्राम की आवश्यकता होती है, आयरन की आवश्यकता होती है 19 ग्राम, ठीक है, सॉरी 19 एम जी मिलीग्राम, ठीक है, और ये भी 1000 मिलीग्राम रहेगा। दोनों ही किसी के अंदर के रेंज दी गई है, मिलीग्राम के अंदर दी गई है। उसी के साथ साथ में एडल्ट महिला के अंदर 1000 और आयरन है वो 29 रहेगा। गर्भावस्था के दौरान 1000 मिलीग्राम कैल्शियम और आयरन है वो 27 मिलीग्राम। स्तनपान के दौरान 1200 मिलीग्राम कैल्शियम और 23 मिलीग्राम आयरन की रिक्वायरमेंट होती है। उसके बाद में भी यहाँ पे टेबल के द्वारा दर्शाया गया है अलग-अलग टेबल के अंदर कि आ, किस एज ग्रुप के अंदर कितना आ, लिया जाना चाहिए उसके बारे में। तो आपको आ, जो कैल्शियम और आयरन है उसको ये जो ऊपर दिया गया जिसमें एडल्ट पुरुष है, महिला है, गर्भावस्था के दौरान, ये चारों पॉइंट है, ये आपको याद में रखना है। तो आज के इस वीडियो के अंदर carbohydrate, protein, fat, vitamin और minerals जिसमें डेली रिक्वायरमेंट कितनी होती है उसके बारे में बात की है। तो इसको एक बेसिक जो मैंने आपको बताया है उसको तो याद रखना ही है, ठीक है। ज़्यादा ये टेबल आपको याद न तो रहेगी और न करना है, ठीक है। आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, धन्यवाद।